अगर आपको सोना बहुत पसंद है, झपकी लेना आपकी फेवरेट हॉबी है, तो आपके लिए खुशखबरी है। हार्ट नाम के जर्नल में प्रकाशित एक नई स्टडी में ये बात सामने आई है कि वैसे लोग जो दिन के समय झपकी लेते हैं और सो जाते हैं, उन्हें हार्ट अटैक आने का खतरा कम हो जाता है। स्विट्ज़रलैंड के यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ऑफ लॉसन की रिसर्च टीम ने एक स्टडी की और वे इस नतीजे पर पहुंचे कि वैसे लोग जो हफ्ते में एक या दो बार दिन के समय सोते हैं, उनमें हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा 50% तक कम हो जाता है, उन लोगों की तुलना में जो दिन में बिल्कुल नहीं सोते हैं। इस स्टडी के लिए अनुसंधानकर्ताओं ने 35 से 75 साल के बीच के तीन हज़ार चार सौ बासठ स्विस अडल्ट्स की गतिविधियों को करीब पाँच साल तक ट्रैक किया। जब ये स्टडी शुरू हुई, उस वक्त स्टडी में शामिल करीब अट्ठावन प्रतिशत प्रतिभागियों ने कहा कि उन्होंने पिछले सप्ताह दिन के समय झपकी नहीं ली थी, जबकि उन्नीस प्रतिशत ने कहा कि उन्होंने एक या दो बार झपकी ली। करीब बारह प्रतिशत ने तीन से पाँच बार और ग्यारह प्रतिशत ने छः से सात बार झपकी ली। स्टडी के खत्म होने तक अनुसंधानकर्ता इस नतीजे पर पहुंचे कि वैसे लोग जिन्होंने हफ्ते में एक या दो बार दिन के समय झपकी ली या सोए, उनमें हार्ट अटैक, स्ट्रोक और हार्ट फेलियर का खतरा अड़तालीस प्रतिशत तक कम हो गया, उन लोगों की तुलना में जो दिन के समय पूरे हफ्ते बिल्कुल भी नहीं सोए। ये स्टडी ऑब्जर्वेशनल थी, यानी अनुसंधानकर्ताओं ने इसके कारण और असर पर कोई स्टडी नहीं की। आखिर क्यों दिन में कभी-कभार झपकी लेना हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा है? हालांकि स्टडी के लीड ऑथर की माने तो दिन में झपकी लेना दिन के लिए इसलिए अच्छा माना जाता है क्योंकि नींद पूरी न होने पर जो स्ट्रेस का लेवल बढ़ जाता है वो दिन में झपकी लेने से कम हो जाता है। हालांकि कितनी देर तक सोना है या झपकी लेना है, इस बारे में एक स्टडी में कुछ भी नहीं कहा गया है, लेकिन नेशनल स्लीप फाउंडेशन की माने तो दिन के वक्त बीस मिनट की झपकी काफ़ी है। ये आपका मूड बेहतर बनाने के साथ-साथ आपको और ज़्यादा अलर्ट बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.